दारगन स्थाना चेतर के अलोफी बाग चुंगी के पास उस्तित एक होर्टल में गुरुबार रात सो रहे एक कर्मी की मौत हो गई छे कर्मचारी अचेत हो गई सूचना पर पहुंची पुलिस ने सभी को नजदीक के अस्पताल में भर्ती कराया है पुलिस का कहना है कि भठी के गयस से अचेत हुए हैं अमेश्ची जनपत के जामो ताना चेतर के अंगरवाग आउन निवासि फिजे कुमार सर्मा और मोनु सर्मा पुत्र गंगा परशाद सर्मा एक पुत्र और पतनी गीपा सर्मा का भरन पोर्शन करने के लिए प्रियाग राज के अलोपी बात चिंगी के पास इस चिरी राम होटल में लगबख पांच वर्सों से काम करता था उसका भाई कुलदीव सर्मा भी साथ में काम करता है दोनों के साथ मुनीव, परदीव, शिवान, समयत कुल साथ लोग काम करते हैं पुलिस का कहना है कि होटल माली के घर साधी होने की वज़े से गुरुवार रात पोजन करने के बाद सबी भटी जलती हुई छोड़कर सेटर गिरा कर सो गए रात में भटी से निकलने वाले गर्म गैस से अचेत हो गए रात में जब होटल मालिक किसी काम से वहां पहुंचा तो उसने सभी मजदूरों को अच्छे दावस्था में पाया उसने तद्काल पुलिस को सूचना दी और उपचार के लिए अस्पताल में भरती कराया जहां विजय कुमार उर्फ मोनु की हालत नाजुक होने पर सौरू प्रानी अस्पताल भेज दिया गया जहां डॉक्टरों ने सुक्रवार की भोर में मोनु को मृद घोसित कर दिया अच्छी हो चुकिते हैं लोग तो सार लोगों को यहां पर पज़र संसान की जाएगी है एक पाइट हारा ने जाएगी जाएगी और अच्छी जाएगी अजाज कर लोग ऐसे कुछ लिए रात में खाना खाएं पूरे लोग उसके बाद आएं दुकान में तो दुकान में 5-10 विनड सबसाद में बैठें लिड़ो खेल ले थे इसके बाद लिड़ो खेलने के वाद जब गेम खतम हो गया तो सब अपने जगह पर सोने लगए ठिक हो सोने लगए तो सुने लगए तो सो नीन लगी जब नीन लगई तो पता नहीं कब अज़ाना कोई बहुत तेज स भाइय लोग बुला रहे थे, किसी को सुनाई नहीं पड़ रहा था तब किस तरह का वहां पर लगा हवा कैसी लगी आपको दम भुटा क्या हुआ था कुछ पता ही नहीं चला बस पता है उल्जन से फोन आ रहे थे मेरे फोन भाइया के तो उठा रहे थे लेकिन बोल कुछ नहीं पा रहे थे पूछ दे दिल्यों रहते हैं आपके नाम मेरे नाम ससी राजे है कर दो कि आपके नहीं बुटा कर दो पता है